Hello friends, welcome to learn services, this is Ramsoni. Indian geography के इस सीरीज में आज हम बात कर रहे हैं जनरल इंट्रोडक्शन के बारे में। तो Indian Geography का ये चौथा वीडियो है, ये कंप्लीट फुल सीरीज है जिसमें Indian Geography का कंप्लीट syllabus कवर कराया जाएगा। तो यहाँ पर इस सीरीज को देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और इसकी जो लिंक है प्लेलिस्ट की उसको मैं नीचे कमेंट बॉक्स में डाल दूंगा, या तो ऊपर जो आई बटन है उसको भी आप क्लिक करके पा सकते हैं। वेल, तो आइए देखते हैं इस वीडियोज़ में। तो इस वीडियो का जो पहले सीरीज़ है उसको आप ज़रूर देख लें, कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें हैं ग्लिम्स में आपको दिखा देता हूँ, लेकिन कंप्लीट फुल चीज़ें आपको पिछले वीडियो देखने पर ही मिलेगा, उसकी लिंक मैं डाल दूंगा। देखा जाए तो इंडिया के बारे में बात करें तो इंडिया नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आता है, मतलब उत्तरी गोलार्ध में आता है, और ईस्टर्न हेमिस्फीयर मतलब पूर्वी गोलार्ध में आता है। और एक्सटेंट की बात करें तो ये सारी चीज़ें आपको ऑलरेडी पता है, we discussed about this one. यदि आपको फर्दर इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप पुराना वीडियो जरूर देखें। इंडिया की बात करें तो इंडिया का जो टॉप पॉइंट है वो इंदिरा कॉल है, जिसे नॉर्दर्न पॉइंट बोलते हैं, जो कि जम्मू कश्मीर में है। कॉल बेसिकली क्या होता है, कॉल होता है दो, बेसिकली देखा जाए तो दो पीक्स के बीच का जो पॉइंट होता है उसे बोलते हैं कॉल। तो ये आप याद रखेंगे, this is quite important. ये जो पीक है इनके बीच के पॉइंट को कॉल बोलते हैं। इंदिरा पॉइंट हमारा लोएस्ट पॉइंट है, जो हमारा साउदर्न पॉइंट का आप कह सकते हैं, जिसे पिग्मेलियन पॉइंट के नाम से भी जाना जाता है या पर्सन पॉइंट की बोलते हैं, जो ग्रेट निकोबार में है। तो ये भी आप याद रखेंगे। ऑलराइट, इसके बाद देखा जाए तो इंदिरा कॉल जो है ये साल्टोरो माउंटेन में है, सियाचिन ग्लेशियर में है। तो ये सारी चीज़ें हैं, तो इसको मैं अभी यहाँ डिस्कस नहीं करूँगा। ये सब देखने के लिए आप पिछले वीडियो को रेफर करें, वहाँ पे सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। तो I discussed about everything over there. तो इंडिया का जो फ्रंटायर है वो क्या है, कैसा है, सभी के बारे में हमने बात किया है। भारत के जो बड़े राज्य हैं वो कौन कौन से हैं, we discussed about everything. Bharat का जो टेरिटोरियल लिमिट है, टेरिटोरियल सी है वो कितना है, कंटिगुअस जोन कितना है, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन क्या है, इन सभी चीज़ों के बारे में हमने ऑलरेडी बात कर लिया है। जो टेरिटोरियल सी मतलब प्रादेशिक जल प्रादेशिक जल सीमा है उसके बारे में ऑलरेडी बात कर चुके हैं। कंटिगुअस जोन मतलब इसे बोलते हैं संलग्न क्षेत्र मंडल, इसके बारे में बात कर चुके हैं। और अनन्य आर्थिक क्षेत्र मतलब एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन जो कि दो सौ नॉटिकल माइल्स है, इसके बारे में ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं। वेल नॉटिकल माइल्स कितना होता है? नॉटिकल माइल्स होता है one point eight five two kilometre, ये यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं, है ना। इसके अलावा जो इंडिया की बात करें तो इंडिया हमारा ट्रॉपिकल रीजन में आता है, और ट्रॉपिकल रीजन है भारत के बीचों बीच से जो कर्क रेखा गुजरती है, जो कि कुल मिला के आठ राज्यों से गुजरती है। तो ऑलरेडी इसके बारे इसके बारे में डिस्कस कर चुके हैं, तो ज़्यादा डीप में डिस्कस नहीं करेंगे। इसके लिए आप पिछले वीडियो को प्रेफर करें। वेल, देखा जाए तो यहाँ पर प्रेजेंट टाइम में भारत में अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं, तो ये ऑलरेडी डिस्कस हम कर चुके हैं। वेल, देखा जाए तो हमारा जो पुदुचेरी है, पुदुचेरी में कुल मिला के चार डिस्ट्रिक्ट्स आते हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पुदुचेरी, कराईकल, यनम और माहे। पुदुचेरी और कराईकल दोनों तमिलनाडु में आते हैं, यनम आंध्रा में है, माहे जो है केरला में है। आप देख सकते हैं यहाँ पे, लुक एट here, Yanam जो है आंध्र प्रदेश में, पुदुचेरी और कराईकल कहाँ पे तमिलनाडु में है, और माहे जो है कहाँ पे केरला में है।
वेल, देखा जाए तो यहाँ पर पुदुचेरी जो एक फ्रेंच सेटलमेंट था, बाद में एक नवंबर उन्नीस सौ चौवन को भारत में ट्रांसफर हो गया, तो ये भी आप लोग याद रखिए। यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं, you can see it here. यहाँ पर जब ये बात करें अंडमान निकोबार की बात करें तो कोको स्टेट की बात काफ़ी होती है। कोको स्टेट जो है कोको आइलैंड और नॉर्थ अंडमान के बीच में है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। वेल, इसके बाद देखा जाए तो यहाँ पर पोर्ट ब्लेयर है, सॉरी पोर्ट ब्लेयर है, Port Blair, just one second, Port Blair है, पोर्ट ब्लेयर और लिटिल अंडमान के बीच में है डंकन पैसेज। ये क्वेश्चन एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है, इसको आप जरूर याद रखें। बैरन आइलैंड है जो भारत का वोल्केनिक आइलैंड है, इकलौता वोल्केनिक आइलैंड है, तो ये भी आप याद रखें। इसके अलावा देखा जाए तो यहाँ पे लिटिल अंडमान और कार निकोबार के बीच में टेन डिग्री चैनल है, और देखा जाए तो ये काफ़ी पूछा जाता है। और ग्रेट निकोबार में है आपका इंदिरा पॉइंट, तो प्लीज़ रिमेंबर वन। तो अंडमान निकोबार को एमराल्ड आइलैंड के नाम से जानते हैं, तो ये सारी चीज़ें हैं। वेल, देखा जाए तो हमारा जो नाइन डिग्री चैनल की बात करें तो लक्षद्वीप और मिनिकॉय के बीच में है, तो ये आप याद रखेंगे। और यहाँ पे जो एट डिग्री चैनल है इसकी बात यदि करें तो नाइन डिग्री चैनल किसके बीच में है? नाइन डिग्री चैनल जो है लक्षद्वीप और मिनिकॉय के बीच में है, पहली बात तो आपको ये याद रखना है। दूसरा एट डिग्री चैनल की बात करें तो ये है मिनिकॉय और मालदीव के बीच में, तो ये भी आप याद रखें। जहाँ तक की बात करें बाकी स्टेट की बात करें, जैसे पाक स्टेट है तो पाक स्टेट बेसिकली पाक बे और गल्फ ऑफ मन्नार के बीच में है। और याद रहे एडम्स ब्रिज जो आपको दिख रहा है यहाँ पे श्रीलंका को तमिलनाडु से कनेक्ट कर रहा है, तो इसे बोलते हैं बेसिकली एडम्स ब्रिज। और इसी एडम्स ब्रिज के अंदर है पंबन आइलैंड, और पंबन आइलैंड में ही लोकेटेड है रामेश्वरम, तो ये भी आप थोड़ी सी याद रखें। तो कुछ भारत के बारे में एक ब्रीफ अकाउंट हो गया। We discuss about some important things. कुछ चीज़ें अभी और बची हुई है और थोड़ा सा मैं कुछ और डिस्कस कर लेता हूँ। Let's talk about some more things. बाकी जो पुरानी चीज़ें डिस्कस करनी है उसको आप पुरानी वीडियो रिफर करें, वहाँ पे आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। We will get everything at just one place. Well, चलिए बात करते हैं थोड़ी और चीज़ों के बारे में। प्रेजेंटली भारत की बात करें तो भारत में आपको जैसा कि पता है कि अट्ठाईस राज्य हैं, आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं, ये आप ऑलरेडी जानते हैं। वेल, भारत के फ्रंटियर की बात करें तो भारत जो है साउथ एशिया का लार्जेस्ट कंट्री है। तो हमारा इंडिया जो है साउथ एशिया, साउथ एशिया जो होती है ना, साउथ एशिया, दक्षिण एशिया, साउथ एशिया की लार्जेस्ट कंट्री है, ये आप याद रखिए। साउथ एशिया की लार्जेस्ट कंट्री कौन सी है? That is India. तो ये आप याद रखेंगे, लार्जेस्ट है हम, लार्जेस्ट कंट्री कौन है? That is the India. तो साउथ एशिया में हम काउंट करते हैं तो इसको आप याद रखेंगे, this is important one. दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ये याद रखना है कि हमारे नेबर में कई सारी कंट्री हैं और बेसिकली सेवन नेबर्स हैं, नेबरिंग कंट्रीज हैं बेसिकली जो लैंड बॉर्डर हमारा टच करता है। तो थोड़ा इसके बारे में बात करते हैं। वेल, तो हमारे सात नेबर हैं कुल मिला के, there are seven neighbours. और वो सात नेबर्स कौन कौन से हैं थोड़ा उनके बारे में बात करते हैं। Let's talk about them. सबसे बड़ा नेबर जो हमारा है वो है बांग्लादेश। बांग्लादेश के साथ हमारा लैंड बॉर्डर सबसे ज़्यादा है। बांग्लादेश के साथ सबसे बड़ा लैंड बॉर्डर है बांग्लादेश।
तो बांग्लादेश के साथ बॉर्डर का जो लेंथ है वो काफ़ी ज़्यादा है, तो और वो कितनी बॉर्डर लेंथ है, any of you want tell this one exactly? तो ये प्रेजेंट टाइम में जो बॉर्डर लेंथ बांग्लादेश के साथ हम शेयर करते हैं वो है चार हज़ार छियानवे। कितना है? चार हज़ार छियानवे दशमलव सात किलोमीटर। पहली बात तो आप ये याद रखें। दूसरा, हमारे जो नंबर ऑफ इंडियन स्टेट्स कितने टच कर रहे हैं, तो five Indian states are touching the border. यहाँ पर बांग्लादेश को टच करने वाले फाइव इंडियन स्टेट्स हैं, ये भी आप याद रखें। पांच इंडियन स्टेट्स जो हैं बांग्लादेश के बॉर्डर को टच करते हैं, तो ये भी एग्जाम में कई बार पूछा आता है, तो ये भी आप याद रखेंगे। अब कौन कौन से हैं इतना डीप में जानने की जरूरत नहीं है, लेकिन अब पढ़ ही रहे हैं तो देख लेते हैं। वेस्ट बंगाल है एक, तो वेस्ट बंगाल हो गया, दूसरा असम हो गया, असम तो टच करता ही है, बड़ा ऑब्वियस बात है। असम के बाद मेघालय हो गया, मेघालय तो टच करता ही है, ऊपर है। इसके बाद देखा है त्रिपुरा और मिजोरम, ये दो स्टेट हैं, त्रिपुरा और मिजोरम, ये दोनों टच करते हैं, ये आप याद रखेंगे, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, प्लीज रिमेंबर वन। वेस्ट बंगाल हो गया, असम हो गया, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, ये चार पांच स्टेट टच करते हैं, तो इनको आप याद रखेंगे। वेल देखा जाए तो सेकेंड लॉन्गेस्ट जो बॉर्डर है हमारा किसके साथ है? सेकेंड लॉन्गेस्ट बॉर्डर जो हमारा शेयर करते हैं वो चाइना के साथ शेयर करते हैं। चाइना के साथ जो बॉर्डर लेंथ है तो वो है कितना, इनके साथ बॉर्डर लेंथ है काफ़ी ज़्यादा, तकरीबन तकरीबन तीन हज़ार चार सौ अठासी किलोमीटर का है, तीन हज़ार चार सौ अठासी किलोमीटर का है। That's quite massive. Well देखा जाए तो कुल मिला के five state touches the border, पांच स्टेट जो हैं, पांच राज्य जो हैं वो बॉर्डर टच करते हैं, तो ये आप याद रखें, फाइव स्टेट्स टचेज it. अब पांच राज्य कौन कौन से हैं ये बहुत ही आसान है। अब देखिए राज्यों में देखा जाए जम्मू जम्मू कश्मीर अब राज्य बचा नहीं, तो उस हिसाब से देखा जाए तो मैं इसको चार कर सकता हूँ, if I can do this one, तो बल्कि इसको मैं चार ही कर देता हूँ, थोड़ा बेटर रहेगा, क्योंकि प्रेजेंटली चार ही स्टेट टच करते हैं। और एक तो जे एक तो अपना हिमाचल प्रदेश हो गया, तो हिमाचल तो टच करता ही है, बड़ा ऑब्वियस बात है, हिमाचल प्रदेश टच करता है। हिमाचल प्रदेश के अलावा उत्तराखंड टच करता है, तो उत्तराखंड भी हो गया हमारा। उत्तराखंड के बाद देखा जाए तो जो स्टेट टच करता है वो है आपका सिक्किम। सिक्किम तो बड़ा ऑब्वियस ही बात है, सिक्किम टच करता है, और टच करता है यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश। याद रहे उत्तर प्रदेश टच नहीं करता, ये आप याद रखेंगे, बहुत सारे लोग गलती करते हैं। अरुणाचल अरुणाचल प्रदेश टच करता है, तो प्रदेश में प्रेजेंटली कुल मिला के तीन ही टच करते हैं, चार ही टच करते हैं। लद्दाख की बात करें तो लेह लद्दाख जो है अब यूनियन टेरिटरी है, तो उसको डिस्कस नहीं कर सकते because Jammu Kashmir का वो पार्ट रहा नहीं, तो यूनियन टेरिटरी में जरूर एक टच करता है, बट आप देखेंगे स्टेट की बात करें तो केवल चार स्टेट टच करते हैं, और एक जो है वो क्या है, यूनियन टेरिटरी है, केंद्र शासित प्रदेश टच करता है, वो कौन सा है, that is called Ladakh.
ठीक है। Now China जो है सेकेंड हाईएस्ट बॉर्डर है, लॉन्गेस्ट बॉर्डर है इंडिया के साथ में। थर्ड की बात करें तो पाकिस्तान जो है थर्ड नंबर पे है। पाकिस्तान के साथ जो लेंथ है, बॉर्डर लेंथ है, ये बॉर्डर लेंथ काफ़ी ज़्यादा है। पाकिस्तान के साथ बॉर्डर लेंथ कितनी है बता सकते हैं आप लोग कमेंट करके। ये है तीन हज़ार तीन सौ तेईस, तीन हज़ार तीन सौ तेईस किलोमीटर की है। पहली बात तो आप ये याद रखेंगे। दूसरा, यहाँ पे देखा जाए तो चार स्टेट हैं, चार स्टेट्स टचेज it. अब वो चार राज्य कौन कौन से हैं जल्दी से देख लेते हैं। तो ऑब्वियस है, तो पहली बात ये है चार नहीं बल्कि यहाँ पे मैं तीन ही बोलूँ, क्योंकि ये तीन इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जम्मू कश्मीर अब रहा नहीं, तो जम्मू कश्मीर अब टच करता नहीं है, तो तीन राज्य टच करते हैं। तो तीन राज्य में कौन कौन हो गया? एक तो हो गया पंजाब, पंजाब के अलावा देखा जाए तो राजस्थान हो गया, और राजस्थान के अलावा देखा जाए तो गुजरात हो गया। तो कुल मिला के तीन राज्य हैं जो टच करते हैं किसको? पाकिस्तान को। और यूनियन टेरिटरी की बात करें तो यूनियन टेरिटरी कितनी है? एक। कौन कौन सी है? एक है जम्मू कश्मीर, एक यूनियन टेरिटरी है, वो कौन सी है? J and K, Jammu and Kashmir है, एक यूनियन टेरिटरी है। और तीन राज्य टच करते हैं, ये आप याद रखेंगे। वेल, जहां तक की बात करें हम नेपाल की, फिर वो नेपाल, नेपाल के साथ जो बॉर्डर लेंथ है वो हमारा काफ़ी कम है एज़ कम्पेयर टू ये तीन बड़े वालों की बात करें तो। तो बॉर्डर लेंथ हमारा है केवल सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर, सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर का बॉर्डर लेंथ है। लेकिन नेपाल के साथ हमारे काफ़ी सारे स्टेट टच करते हैं, there are five states, तो five states touch the border. अब कौन कौन से स्टेट टच करते हैं जल्दी से देख लेते हैं। सबसे पहले ऊपर तो उत्तराखंड हो गया, या टॉप में आ गया उत्तराखंड, उत्तराखंड हो गया। उत्तराखंड के अलावा कौन सा हो गया? Next one is Uttar Pradesh, Uttar Pradesh तो हो ही गया, यूपी। यूपी के बाद बिहार हो गया, बिहार तो लगा हुआ है, बड़ा ऑब्वियस बात है, तो बिहार टच करेगा ही। बिहार के बाद देखा जाए तो वेस्ट बंगाल है, वेस्ट बंगाल का भी टच करता है, आपको पता होना चाहिए ऊपर का जो रीजन है दार्जिलिंग वाला एरिया, और सिक्किम टच करता है। तो कुल मिला के ये पांच राज्य हैं जो टच करते हैं किसको? नेपाल को। तो ये आप याद रखें, five states is the border of Nepal. तो प्लीज़ रिमेंबर वन, ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। सो ये पांच राज्यों के नाम जरूर याद रखें और पांचों के याद होना चाहिए। वेल, म्यांमार की बात करें तो म्यांमार में जो स्टेट्स हैं, म्यांमार जो है इसके बाद में आता है म्यांमार।
वेल म्यांमार की बात करें तो बॉर्डर लेंथ म्यांमार के साथ हमारी थोड़ी सी और कम है, मतलब नॉर्थ ईस्ट का ही पूरा का पूरा है देखा जाए तो, लेकिन लेंथ बहुत कम नहीं है, सोलह सौ चालीस किलोमीटर की है। तो नेपाल के साथ जितना बॉर्डर शेयर करते हैं उसे थोड़ा सा कम है कह सकते हैं। और राज्य बहुत कम टच नहीं करते, फोर स्टेट्स टचेज it, चार राज्य जो हैं वो म्यांमार की बाउंड्री को टच करते हैं। पहली बात तो आपको ये पता होना चाहिए। दूसरा कौन कौन से हैं, एक तो अरुणाचल प्रदेश हो गया। अरुणाचल का तो बहुत जेन्युइन बनता है ऑब्वियसली, जो कि यहीं से स्टार्ट होता है, और Arunachal Pradesh is one of the most important. हालांकि अरुणाचल प्रदेश में बहुत सारे एरिया डिस्प्यूट चल रहा है इस समय चाइना के साथ में। That's different story, that's not good story, that's different story. Nagaland की बात करें तो नागालैंड ऑब्वियस है लगा हुआ बिल्कुल अरुणाचल प्रदेश के उसके साथ, अरुणाचल प्रदेश के साथ में और म्यांमार के साथ में। इसके बाद देखा जाए तो मणिपुर है। मणिपुर आप नीचे आ जाइए और मणिपुर से थोड़ा और नीचे आइए तो कहाँ पे आएंगे, that is called Mizoram. तो मणिपुर मिजोरम आगे पीछे है, तो कैसे याद रख सकते हैं, मामी, मणिपुर पहले आएगा फिर मिजोरम आएगा, है ना, मामी है ना, पहले ऊपर मणिपुर आएगा नीचे मिजोरम आएगा, है ना। Anyhow you have to remember this one, ये सीक्वेंस आपको याद होना चाहिए, कई बार पूछा जाता है ना। अगला क्वेश्चन आपका अगला जो है भूटान। भूटान की बात करें तो Bhutan is also one of the most important state, one of the most important our neighbour. और भूटान जो है, भूटान के साथ बॉर्डर हमारा बहुत कम शेयर होता है वैसे देखा है तो, बट फिर भी एक बहुत ही बड़ा बॉर्डर है। और भूटान के हमारे जो रिलेशन है वो काफ़ी अच्छे भी हैं, हालांकि चाइना के साथ इस समय टसल चल रहा है, बट that's different point. छः सौ निन्यानवे किलोमीटर का जो बॉर्डर है वो हमारा भूटान के साथ में है। और यदि एक्चुअल इंडिया की बात करें, जो हमारा रियल लैंड है, यदि हम पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर का जो अफगानिस्तान काउंट ना करें तो भूटान का सबसे लीस्ट बॉर्डर है, ये आप याद रखेंगे। लेकिन चूंकि Pakistan occupied Kashmir is the part of India right now and we are claiming it, claim करना भी चाहिए चूंकि इंडिया का पार्ट है तो क्लेम करना ही चाहिए, क्यों नहीं। तो बॉर्डर लेंथ की बात करें छः सौ निन्यानवे किलोमीटर है। और देखा जाए तो यहाँ पर एक चीज़ और भी है, जो बॉर्डर स्टेट्स हैं, जो बॉर्डर जो स्टेट्स जो हैं टच कर रहे हैं जो बॉर्डर, तो कितने टच कर रहे हैं, फोर स्टेट्स। फोर स्टेट्स जो हैं जो टच कर रहे हैं बॉर्डर को, फोर स्टेट्स टचेज it. अब चार राज्यों कौन कौन से हैं जल्दी से देख लेते हैं। एक तो सिक्किम हो गया, सिक्किम तो बिल्कुल लगा हुआ है, ऑब्वियस बात है। सिक्किम के बाद देखा जाए तो वेस्ट बंगाल है, वेस्ट बंगाल के बाद देखा जाए तो असम है, और असम के बाद देखा जाए तो अरुणाचल प्रदेश है।
तो कुल मिला के देखा जाए तो काफ़ी सारे स्टेट्स जो टच करते हैं, कुल मिला के चार स्टेट्स जो टच करते हैं किसको, भूटान के बॉर्डर को। तो ये आप याद रखिए, there are four states which touches the border of Bhutan, तो ये आप याद रखें, there are four states. Bhutan के बाद देखा जाए तो फिर आता है अपना अफगानिस्तान। वेल अफगानिस्तान की बात करें तो अफगानिस्तान का जो बॉर्डर है वो हमारा आ, इस समय हमारे कंट्रोल में वो नहीं है वो एरिया। तो यहाँ पे जो बॉर्डर लेंथ हम जो क्लेम करते हैं वो है कितनी, वो भी काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस है। हालांकि अफगानिस्तान जाने का रूट इस समय हमारा ईरान के थ्रू है। ईरान में हमने चाबहार पोर्ट बना रखा है, आपको याद होगा। तो यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ बॉर्डर लेंथ हमारी एक सौ छह किलोमीटर की है और केवल ओनली वन स्टेट टचेस, अब वो स्टेट तो रहा नहीं, तो we can say that thing basically Jammu and Kashmir का पार्ट है। लेकिन याद रहे कि यूनियन टेरिटरी जो है टच करती है, क्योंकि अब जो पीओके का पार्ट है, पीओके का पार्ट कहाँ आ गया, वो डाल दिया हमने जम्मू कश्मीर सॉरी लद्दाख में। तो लद्दाख का जो पार्ट है, लद्दाख के अंदर आता है पीओके। पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर जो है, पीओके जो है किसका पार्ट है, right now is part of Ladakh. तो मैं आपको एक मैप दिखाता हूँ, उससे आपको आइडिया मिल जाएगी। Let me show the map. So यदि हम यहाँ पर देखें तो आप देख सकते हैं, let me show this one, just one second, here you go. ये आप देख सकते हैं हमारे इंडिया का ये नया मैप है और इस नए मैप के हिसाब से देखा जाए तो आपको एक विजिबिलिटी क्लियर आ रही होगी यहाँ पे कि this is the region of basically Ladakh. तो लद्दाख के रीजन में पूरा का पूरा ये जो पीओके का रीजन है, this region of P O K Pakistan occupied Kashmir, तो ये पूरा का पूरा लद्दाख में आता है। इवन सीओके जो है ये भी लद्दाख में आता है। तो सारा का सारा जो पार्ट है किसमें आता है, लद्दाख में आता है। तो Ladakh is such a big union territory right now, तो काफ़ी बड़ी यूनियन टेरिटरी है और इसमें सारा का सारा लद्दाख आता है और लद्दाख में टच करता है basically Jammu and Kashmir, sorry Jammu and Kashmir नहीं, अफगानिस्तान। तो ये आप याद रखें, this is quite important. तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि हमारी जो यूनियन टेरिटरी टच कर रही है इस समय अफगानिस्तान को, वो है लद्दाख। सोल यूनियन टेरिटरी है, सिंगल यूनियन टेरिटरी, तो ये आप याद रखेंगे, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि हमारे देश के कुल सेवनटीन ऐसे स्टेट्स हैं, सेवनटीन स्टेट्स ऑफ इंडिया, सत्रह राज्य हमारे देश के ऐसे हैं जो कि टचेस the land border. ये क्या कर रहे हैं, they are touches the land border, ये लैंड बॉर्डर टच कर रहे हैं, ये आप याद रखेंगे, they are touching the land border with neighbours, ठीक है। तो ये थोड़ी सी आप याद रखेंगे, this is bit you have to remember. Well देखा है तो यहाँ पर हमने श्रीलंका को काउंट इसलिए नहीं किया क्योंकि श्रीलंका का जो हमसे टच है वो लैंड बॉर्डर नहीं है, कहीं ना कहीं बीच में एक वाटर बॉडी है, इसलिए हमने उसको काउंट नहीं किया है। तो ये आप थोड़ा सा याद रखेंगे, this is what you have to remember. Well देखा जाए तो कुछ महत्वपूर्ण जो लाइंस हैं जो बड़ी फेमस हैं, जैसे कि one of the most important line है रेड क्लिफ लाइन, इसकी चर्चा काफ़ी होती है, रेड क्लिफ लाइन।
Well, Radcliffe line जो है किसके बीच में है, ये अक्सर पूछा जाता है एग्जाम में। तो ये बेसिकली इंडिया और पाकिस्तान के बीच का बॉर्डर है। तो ये कह सकते हैं बॉर्डर बिटवीन, ये जो बॉर्डर बनाया गया है बॉर्डर बिटवीन किसके बीच में, ये एक तो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में है और इवनली इंडिया और बांग्लादेश के बीच में भी है, क्योंकि पहले Bangladesh was the part of Pakistan, पहले बांग्लादेश ईस्टर्न पाकिस्तान था। तो इंडिया और पाकिस्तान और इंडिया और बांग्लादेश दोनों के बॉर्डर को बोलते हैं, ये आप याद रखेंगे, this is what you have to remember, ठीक है। तो इंडिया और पाकिस्तान और इंडिया और बांग्लादेश दोनों के बॉर्डर को बोलते हैं। और ये बॉर्डर इंडिया और पाकिस्तान के बीच डिसाइड किया गया था, वो किसके द्वारा डिसाइड किया था, सिरिल रेडक्लिफ। तो इनका बेसिकली नाम जो था वो था Cyril Radcliffe, his name was Cyril Radcliffe. कब डिसाइड किया गया, नाइनटीन फोर्टी सेवन में। तो नाइनटीन फोर्टी सेवन में ये बाउंड्री डिसाइड किए थे, आपको पता है। तो बांग्लादेश पहले ईस्ट पाकिस्तान था, डिस्कस कर चुका हूँ मैं, तो ऑब्वियस बात है। तो ये है रेडक्लिफ लाइन। तो रेडक्लिफ लाइन में याद रखेंगे दोनों ही बॉर्डर को काउंट करते हैं, इंडिया और पाकिस्तान और इंडिया और बांग्लादेश, दोनों ही बॉर्डर को हम रेडक्लिफ लाइन के नाम से जानते हैं। वेल फर्दर यदि आप जानना चाहें तो let me talk about some more things. Radcliffe line के बाद एक और बहुत ही महत्वपूर्ण लाइन है McMahon line. Well McMahon line जो है ये भी काफ़ी डिस्प्यूटेड लाइन है देखा जाए तो। और यहाँ पर हमारा जो बॉर्डर शेयर करता है किसके साथ में, इंडिया और चाइना। तो ये है बॉर्डर बिटवीन इंडिया और चाइना, भारत और चीन के बीच में जो बॉर्डर है उसको हम मैकमोहन लाइन से जानते हैं। वेल, देखा जाए तो ये जो लाइन है इसको डिसाइड किया था हेनरी मैकमोहन ने। तो कौन डिसाइड किया इसको, हेनरी, इनका नाम था पहले हेनरी मैकमोहन, पूरा नाम था हेनरी मैकमोहन। और हेनरी मैकमोहन ने कब डिसाइड किया, नाइनटीन फोर्टीन में, उन्नीस सौ चौदह में। तो ये भी आप थोड़ा सा याद रखेंगे, this is what you have to remember. Henry McMahon, please remember this name, this is one of the important name, Henry McMahon in nineteen fourteen. Alright, that's McMahon line. McMahon line के बाद एक और बहुत ही फेमस लाइन है, इसका नाम है डूरंड लाइन। ये लाइन आपने काफी सुना होगा, Durand line. Well Durand line basically देखा जाए तो ये अनडिवाइडेड इंडिया और अफगानिस्तान के बीच में था। तो ये अनडिवाइडेड इंडिया, अनडिवाइडेड इंडिया और अफगानिस्तान के बीच में था। मतलब जब भारत डिवाइड नहीं हुआ था उस समय का ये बॉर्डर लाइन था और ये लाइन जो है डिसाइड किया था। तो राइट now कहाँ पे अब पाकिस्तान और इंडिया अफगानिस्तान के बीच में है और डिसाइड किया था इसको हेनरी ने, Henry Durand, Henry Mortimer Durand. तो कौन थे ये? ये थे हेनरी मॉर्टिमर डूरंड। कब डिसाइड किया? अठारह सौ छियानवे में, अठारह सौ छियानवे में। तो ये कुछ महत्वपूर्ण नाम है जो आपको पता होना चाहिए, अलग अलग लाइंस हैं जिनके बारे में काफ़ी चर्चा होती है, तो please remember these names, these are some important names. तो ये कुछ महत्वपूर्ण लाइंस का डिस्टिंक्शन है। वेल प्रेजेंटली देखा जाए तो ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान में है, तो हम कह सकते हैं presently between presently between Afghanistan and India, Afghanistan Pakistan, not India, Afghanistan Pakistan के बीच में है प्रेजेंटली। तो ये भी आप थोड़ा सा याद रखेंगे। ऑलराइट, now यहाँ पर देखा जाए तो भारत और इंडिया के बीच में तो बॉर्डर बहुत कम है, you know about it, और जो भी थोड़ा बहुत बचा हुआ है वो भी पाक, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में है, तो ये भी आप लोग याद रखेंगे, this was you are remember. Well देखा जाए तो यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। Let me show some reasons. इसमें जो एक पिक्चर मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाई थी, I have shown this little picture to you, ये आपको पिक्चर दिख रही होगी, लुक एट here. यहाँ पे आपको दिख रहा होगा रियल पिक्चर। तो ये अफगानिस्तान जो है वाखान कॉरिडोर जिसे बोलते हैं, ये यहाँ पे यहाँ तक फैला हुआ है। सो बट अनफॉर्चुनेटली क्या है कि right now this is not the part of India right now. तो ये वाखान बॉर्डर आप दिख रहा है यहाँ पे, you can see this one. और uh, देखा जाए तो यहाँ पर जो ये पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर का रीजन है, बट कमाल की बात है यहाँ पे एक वैली दिख रही है आपको, शक्सगम वैली वैली शक्सगम वैली, ये पूरा का पूरा जो रीजन है, ये पूरा का पूरा रीजन जो है इस समय पाकिस्तान ने चाइना को दे दिया है। और ये सियाचिन ग्लेशियर जो है इस समय हमारे बीच में कंटेस्टिंग हो रही है। तो सियाचिन ग्लेशियर में हमारे बीच में जो मतलब एक प्रकार से कह सकते हैं कि आ, दोनों ही तरफ के सिपाहियों की काफ़ी मौत हो चुकी है, क्योंकि यहाँ बहुत कोल्ड रीजन होता है। लेकिन आ, बात भी है कि हमें उसको डिफेंड करना पड़ेगा, अदरवाइज़ पाकिस्तान को कोई भरोसा नहीं कि वो कहाँ तक पहुँच जाएँ। तो ये जो सियाचिन ग्लेशियर का जो पॉइंट है, इस जो ट्राइकोन आपको दिख रहा है, तो ये डिफेंड हम कर रहे हैं।
अक्साई चीन का जो बॉर्डर है आपको पता है, ये जो पोर्शन है पूरा का पूरा ये गलवान वैली का जो रीजन है आपको दिख रहा है यहाँ पे गलवान वैली, जहाँ पे भी एक बहुत बड़ा हमारा हेडक हुआ था अभी चाइना के साथ में। तो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल का जो रीजन है गलवान वैली, यहाँ पे हॉट स्प्रिंग पूरा का पूरा ये पूरा का पूरा रीजन सी ओ के में है। तो इधर का पूरा रीजन अक्साई चीन होता है, इसको right now China is controlling. उन्नीस सौ बासठ के बाद जो हुआ था उसमें हमने इस टेरिटरी को हमसे छीन लिया गया था। तो ये टेरिटरी किसके पास समय है, that's territory China is having right now. ये टेरिटरी इस समय हमारे कंट्रोल में नहीं है, but that's part of China occupied Kashmir, लेकिन ये भारत का ही पार्ट है, तो ये आप याद रखेंगे। तो इस समय लद्दाख में आता है। और ये गिलगिट बाल्टिस्तान का जो रीजन है ये भी पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में आता है, that is also part of India. तो ये भी आप लोग याद रखें, this is also part of India, Gilgit Baltistan का region. This is one of the most important region for India, तो ये आप याद रखें this word. अब यही जो लाइन है, लाइन ऑफ कंट्रोल जो बनी है इस समय, ये हमारा बेसिकली सीज फायर एग्रीमेंट यहाँ पे हुआ है, तो ये आप याद रखेंगे। ऑलराइट, तो I think I want to talk some more about it Galwan valley, लेकिन गलवान वैली के बारे में किसी दिन सेपरेटली बात करेंगे। तो फिलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही। इस वीडियो में हमने थोड़ी लंबा खींच गया, तो अब वाइंड अप करेंगे और बाकी जो चीज़ें हैं वो हम कल डिस्कस करेंगे। तो कल जो हम डिस्कस करेंगे बेसिकली जो इंडिया का जो फिजियोग्राफिक जो रीजन है उसके बारे में डिस्कस करेंगे, जो हमारे नॉर्थ माउंटेन्स हैं, भारत का फॉर्मेशन कैसे हुआ, भारत में रिवर सिस्टम कैसे क्या डेवलप हुई, उनके बारे में हम कल बात करेंगे। हिमालयन जो माउंटेन रीजन है वो कैसे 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 काम करता है, will talk about that thing tomorrow. फिलहाल आज के लिए इतना ही। आप सभी लोग यहाँ पे आए इसलिए thank you so much. ये एक फुल स्केल सीरीज़ है जिसमें कंप्लीट हम ज्योग्राफी कवर करेंगे। तो इस सीरीज़ को देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, इससे आपको काफ़ी कुछ एडवांटेज मिलेगा। और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, अपने दोस्तों को शेयर भी कर दीजिए, जिससे थोड़ा सा will get more views. फिलहाल आज के लिए इतना ही। आप सभी लोग यहाँ पे आए इसलिए thank you so much. मिलते हैं फिर, bye, take care, have wonderful day, keep forward and thank you so much to all of you. Take care, thank you so much, thank you.